उसी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज के क्वेश्चंस करेंगे। अगर आपने पिछली क्लास नहीं देखी हो तो पिछली क्लास जाके जरूर देखें। तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। शॉर्ट सर्किट की दशा में किसी सर्किट में कितना करंट प्रवाहित होता है? जब कोई सर्किट, अगर फ्रेंड्स मैं इसको समझने की कोशिश करना फ्रेंड्स, क्वेश्चंस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। शॉर्ट सर्किट की दशा में किसी सर्किट में कितना करंट प्रवाहित होता है? अगर कोई सर्किट शॉर्ट सर्किट हो जाता है तो उसमें अपरिमित रूप से करंट प्रवाहित होता है। कहना मतलब करंट का मान क्या हो जाता है? अनंत हो जाता है। अब आपने देखा होगा जहाँ पर रेजिस्टेंस का मान उच्च होता है वहाँ पे धारा का मान क्या होता है? निम्न होता है। मैं आर समानुपाती वी अपॉन आई होता है। जहाँ पे धारा का मान अधिकतम होगा वहाँ पे रेजिस्टेंस का मान क्या होता है? न्यूनतम होता है। ओके फ्रेंड्स, तो आप यहाँ पे क्वेश्चन को समझने की कोशिश करना कि आर वैधनुपाती होता है आई। ओके फ्रेंड्स, तो जहाँ पे रेजिस्टेंस का मान क्या होता है, यहाँ पे शॉर्ट सर्किट की दशा में रेजिस्टेंस का मान क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? शून्य हो जाएगा और धारा का मान क्या हो जाएगा? अधिकतम या अनंत हो जाएगा। ओके, तो अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगर किसी ओममीटर ओममीटर किसी इंडक्टर में एक सिरे से दूसरे सिरे तक जोड़ा गया हो और सूचक शून्य ओम दर्शाता हो तब इंडक्टर क्या रहेगा? पूरी तरह से शॉर्ट हो जाएगा फ्रेंड्स। पूरी तरह से क्या होता है वो फ्रेंड्स? शॉर्ट सर्किट होता है। क्वेश्चन को समझिए फ्रेंड्स, जब ओममीटर होता है, ओममीटर की रीडिंग क्या होता है? अनंत से जीरो की ओर होती है। जब हम उसके सर्किट पे, जब हम इस इंडक्टर के जो टर्मिनल होते हैं, टर्मिनलों पे क्या लगा रहे हैं हम, इन जो ओममीटर के दोनों टर्मिनल उससे कनेक्ट कर रहे हैं। ओके, जब हमने उसकी रीडिंग देखी तो वो क्या दर्शा रहा है अपने को? शून्य रीडिंग दे रहा है। तो शून्य रीडिंग का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? वो पूरी तरह से क्या है? शॉर्ट है। और जब वो ओपन रहता है तो हमारे को जो रीडिंग दर्शाई जाती है, जब हम ओममीटर को ऐसे सिंपली तौर पे हम जब देखते हैं तो उसकी रीडिंग जो उसका जो आपने संकेतक देखा हो, जो पॉइंटर होता है वो क्या रहता है? अनंत पे रहता है। जब हम उसको किसी टर्मिनल हम या उसकी पिनों को जब हम एक जगह शॉर्ट करते हैं तो वो क्या दर्शाता है अपने को? शून्य रीडिंग दर्शाता है। वो पूरी तरह से क्या होता है? शॉर्ट होता है। ओके फ्रेंड्स, आप क्वेश्चन समझ गए होंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपना अगला क्वेश्चन। किसी ट्रांसफार्मर में ब्रीदर का क्या फंक्शन है? किसी ट्रांसफार्मर में ब्रीदर का क्या फंक्शन होता है? जब बाह्य वायु ट्रांसफार्मर में प्रवेश करती है तब नमी के प्रवाह को रोकने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो इसका आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर रहेगा। तो फ्रेंड्स, आपने ब्रीदर देखा होगा, मैं ट्रांसफार्मर में एक ब्रीदर लगा हुआ रहता है और ब्रीदर का क्या काम होता है, उसमें एक सिलिका जेल होती है। अब सिलिका जेल क्या करती है, जो बाह्य वातावरण से जब नमी प्रवेश कर, करती है तो उसको रोकने के लिए सिलिका जेल का उपयोग किया जाता है। ओके फ्रेंड्स, तो आपके लिए क्वेश्चंस सिलिका जेल से भी रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आप सिलिका जेल से रिलेटेड उसका कलर याद रखें और उसको शुष्क अवस्था में वो कौन से कलर की होती है वो कलर भी आप याद रखें। और ये ट्रांसफार्मर जो ब्रीदर होता है, ये ब्रीदर कब वर्क करता है ये आपने देख लिया। जब बाह्य वायु ट्रांसफार्मर में प्रवेश करती है तब नमी के प्रवाह को रोकने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो अगला क्वेश्चन देखिए, किसी ट्रांसफार्मर पर पूर्ण लोड कॉपर क्षति 600 वाट है, इससे आधे लोड की कॉपर क्षति क्या होगी फ्रेंड्स? इसका आंसर क्या रहेगा? 150 वाट होगी। अब 150 वाट आंसर कैसे होगा फ्रेंड्स? मैं जब पूर्ण लोड पूर्ण लोड कॉपर क्षति कितने देर की हमें 600 वाट दे रखी है। अब इसका आधा लोड करते हैं फ्रेंड्स, जब आधे लोड पर इसकी कॉपर क्षति देखेंगे तो वो एक चौथाई हो जाएगी। मैं पूर्ण लोड कॉपर क्षति की कितनी हो जाती है? एक चौथाई हो जाती है। जब आप 600 को मल्टीप्लाई करोगे वन अपॉन फोर से, जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो अपना आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, 150 वाट आ जाएगा। कहने का मतलब पूर्ण लोड कॉपर क्षति कितनी हो जाएगी? एक चौथाई हो जाती है। आधे लोड पर कितनी हो जाएगी फ्रेंड्स? एक चौथाई हो जाता है। ओके फ्रेंड्स, क्वेश्चन समझिए, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। और ऐसे ही अपनी सीरीज देखते रहिए फ्रेंड्स। और आपने अगर अभी तक AMR LIVE CLASSES ITI channel को subscribe नहीं किया तो subscribe करें और अपने दोस्तों को शेयर भी करें। ओके फ्रेंड्स, तो स्टार्ट करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किसमें एक ब्रिटानिया टी जॉइंट का प्रयोग किया जाता है? निम्न में से किसमें एक ब्रिटानिया टी जॉइंट का प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर क्या रहेगा फ्रेंड्स? ओवरहेड लाइन में। अब आपने देखा होगा, मैं जब हम किसी क्या मतलब ब्रिटानिया टी जॉइंट का प्रयोग वहाँ पे करते हैं जहाँ पे क्या मतलब एक कोई लाइन जा रही हो और लाइन में से हमें बीच में से कोई कनेक्शन लेना होता है, तो हम वहाँ पे कौन से जोड़ का प्रयोग करते हैं? ब्रिटानिया टी जॉइंट का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, निम्न में से क्या एक स्केलर मात्रा है? निम्न में से एक क्या होता है? स्केलर मात्रा कौन सी रहेगी फ्रेंड्स? विद्युत विभव क्या होता है? ये स्केलर मात्रा होती है। ओके फ्रेंड्स, और बाकी ऑप्शंस आप याद रखें। ओके, ये कौन से रहेंगे? वेक्टर और स्केलर आपने देखा होगा, तो उनमें से स्केलर कौन सा रहेगा? विद्युत विभव अपना स्केलर रहेगा। और वेक्टर राशि कौन सी रहेगी? इलेक्ट्रिक फील्ड तीव्रता, इलेक्ट्रिक विस्थापन घनत्व और घन ये बल और इलेक्ट्रिक करंट, ये क्या रहेगा अपना वेक्टर राशियाँ होती है। निम्न में से किसे घटाने के लिए ट्रांसफार्मर के कोर को लेमिनेटेड किया जाता है? अब फ्रेंड्स आपने देखा मैं जो लोहे सती होती है वो कितने प्रकार की होती है? लोहे सती में कितने प्रकार के होते हैं वो? एडी करंट सती और हिस्टेरिसिस सती आपने देखा। ओके फ्रेंड्स, अब एडी करंट सती को हम कम करने के लिए क्या करते हैं कि मैं ट्रांसफार्मर की जो सिलिकॉन स्टील की जो लेमिनेटेड पत्तियां हम जो बोलते हैं उनमें सिलिकॉन का तो क्या वर्क होता है? सिलिकॉन हम किस लिए मिलाते हैं? हिस्टेरिसिस सती को कम करने के लिए। और उन जो प्लेट्स जो अपने जो सिलिकॉन लेमिनेटेड जो पतली पतली जो प्लेट है उससे मिल मिलाकर हम क्या बनाते हैं? एक ट्रांसफार्मर की कोर बनाते हैं। अब कोर किससे मिलकर बनी है? मैं छोटी छोटी पत्तियों को हम जो पतली पतली पतलियाँ पत्तियाँ होती है उनको एक जगह रिवेट करके बनाया जाता है। अब उनको जब हम उन पर क्या कर रहे हैं, उनको लेमिनेटेड कर रहे हैं। लेमिनेटेड करने का मतलब क्या कर रहे हैं हम? एडी करंट क्षति को कम करने के लिए उनको लेमिनेटेड कर रहे हैं। ओके फ्रेंड्स, तो आपका आंसर क्या रहेगा? एडी करंट क्षति को कम करने के लिए ट्रांसफार्मर की कोर को लेमिनेटेड किया जाता है। और हिस्टेरिसिस क्षति को कम करने के लिए क्या करते हैं फ्रेंड्स? 2.4 प्रतिशत से लेकर के 5 प्रतिशत तक उसमें सिलिकॉन स्टील की मात्रा में सिलिकॉन मिलाया जाता है। जब हम सिलिकॉन कहाँ पे मिलाते हैं? हिस्टेरिसिस क्षति को कम करने के लिए तो क्या मिलाते हैं हम? सिलिकॉन की मिलाते हैं। और मैं एडी करंट क्षति को कम करने के लिए क्या मिलाते हैं? मैं एडी करंट क्षति को कम करने के लिए हम क्या करते हैं फ्रेंड्स? उसको लेमिनेटेड करते हैं। ओके फ्रेंड्स, क्वेश्चन समझ में आया होगा। ओके, तो क्लास को लाइक जरूर करें।
अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, ट्रांसफार्मर पर नो लोड परीक्षण क्या निश्चित करने के लिए किया जाता है? अब ट्रांसफार्मर पर जब हम बिना लोड के उसका परीक्षण करते हैं, बिना लोड का मतलब क्या होगा? ओपन सर्किट परीक्षण। अब ओपन सर्किट परीक्षण किसको निश्चित करने के लिए करते हैं हम? मैग्नेटाइजिंग करंट और आयरन शक्ति दोनों को निश्चित करने के लिए करते हैं। तो इसका आंसर क्या रहेगा? ए और बी दोनों। अब आपने यहाँ तक क्वेश्चन समझ लिया। मैं ट्रांसफार्मर पर नो लोड परीक्षण, नो लोड का मतलब क्या होता है? उसको ओपन रख रहा है। ओपन सर्किट परीक्षण में कहना मतलब उस पर किसी भी प्रकार का लोड नहीं लगा रखे। तो वो मैग्नेटाइजिंग करंट और आयरन शक्ति को निश्चित करने के लिए हमें यह परीक्षण किया करना होता है। और हम ट्रांसफार्मर पर हम जब शॉर्ट सर्किट करते हैं, कि ना मतलब उनकी ट्रांसफार्मर की जो सेकेंडरी वाइंडिंग होती है उनको अगर हम शॉर्ट कर देते हैं तो वहाँ पे हमें पता चलता है आयरन में सॉरी फ्रेंड्स कॉपर सतही को कम करने के लिए हम कॉपर सतही जो कितनी निश्चित करनी है, हमें कॉपर सतही कितनी हो रही है अपने ट्रांसफार्मर में, उसको निश्चित करने के लिए हम क्या करते हैं, शॉर्ट सर्किट परीक्षण करते हैं। आप दोनों ट्रांसफार्मर से रिलेटेड ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं आपके। ये आपने देखा होगा D M R C, D R D O, ISRO, कहीं पे भी ये क्वेश्चंस पूछा जाता है, तो आप इन कॉमन क्वेश्चंस को अच्छे से याद रखें। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, ट्रांसफार्मर के तेल की डाइलेक्ट्रिक शक्ति डैश की आशा की जाती है। मैं ट्रांसफार्मर के जो तेल होता है उसमें जो आप तेल डालते हो वो उसकी डाइलेक्ट्रिक शक्ति कितनी होती है, 33 किलो वोल्ट तक की आशा की जाती है। तो फ्रेंड्स इसका आंसर यहाँ पे 33 किलो वोल्ट होगा। और आपने अगर इसरो का पेपर देखा होगा तो इसरो के पेपर में इस, इस, इस ट्रांसफार्मर के तेल की डाइलेक्ट्रिक शक्ति 30 किलो वोल्ट ली गई थी। ओके फ्रेंड्स, तो आप इस ऑप्शन को याद रखें, मैं 30 किलो वोल्ट से लेकर 33 किलो वोल्ट तक की आशा की जाती है। इसको क्या मतलब ये निश्चित नहीं है फ्रेंड्स, हम इसको मानते हैं 30 किलो वोल्ट से लेकर के हम 33 किलो वोल्ट तक इसका आंसर रहता है। ट्रांसफार्मर के तेल की डाइलेक्ट्रिक शक्ति क्या नाम मतलब उसके अचालकता का गुण 33 किलो वोल्ट तक की आशा की जाती है। ओके फ्रेंड्स, और जो ये ट्रांसफार्मर में जो तेल डाला जाता है वो क्या-क्या कार्य करता है, वो एक शीतलन का भी कार्य करता है और एक अचालकता का भी कार्य करता है। कहने का मतलब फ्रेंड्स आपने देखा होगा ट्रांसफार्मर में तेल भर दिया जाता है और आपने ये भी देखा होगा कि वो ट्रांसफार्मर में जो तेल डाल देने के बाद में उसमें किसी भी प्रकार का शॉर्ट सर्किट नहीं होता। कहने का मतलब वो ट्रांसफार्मर में जो ऑयल डाला जाता है वो क्या होता है, अचालक होता है। पूर्णतः क्या होता है, वो अचालक होता है। अगर कारणवश किसी कारणवश अगर ट्रांसफार्मर में क्या चला जाता है, अगर पानी चला जाता है, वो ट्रांसफार्मर क्या हो जाता है, शॉर्ट हो जाता है। आपने ये देखा होगा। ओके फ्रेंड्स, तो अगला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। किसी 220 वोल्ट एसी से 20 <clears throat> सॉरी फ्रेंड्स किसी 220 वोल्ट एसी से 24 volt AC step down transformer के घेरों का अनुपात अवश्य ही होगा। अब क्या होता है फ्रेंड्स, इसमें क्या होगा, हमें स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर के घेरों का अनुपात हमें निकालना है। तो जो कम मान दे रखा है हमें 24 वोल्ट एसी में कन्वर्ट करना है और टोटल कितना दे रखा है, 220 वोल्ट दे रखा है। 220 वोल्ट को हम क्या बना रहे हैं, 24 वोल्ट एसी बना रहे हैं। अब 24 वोल्ट अपॉन क्या आ जाएगा, 220 वोल्ट। 24 के अंदर जब हम 220 वोल्ट का जब हम भाग देंगे तो अपना स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर के घेरों का अनुपात अवश्य कितना हो जाएगा, zero point zero one zero nine आएगा। ओके फ्रेंड्स, तो आपका आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर ई।
अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, एक ट्रांजिस्टर में डिप्लीशन परतों की संख्या, एक ट्रांजिस्टर में डिप्लीकेशन परतों की संख्या क्या होती है फ्रेंड्स? दो होती है। क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा फ्रेंड्स, तो आप क्वेश्चन को याद रखें, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में बार बार रिपीट होता है। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, किसी थ्री फेज छह पोल पचास hertz slip ring induction motor में rotating magnetic field, rotating magnetic field dash गति घूमेगा। कहने का मतलब फ्रेंड्स आपको छह पोल दे रखा और ये क्या दे रखा फ्रेंड्स, किसी थ्री फेज छह पोल पचास hertz slip ring induction motor, ये कोई थ्री फेज इंडक्शन मोटर है और इसमें पोलों की संख्या कितनी दे रखी है आपके, छह पोल दे रखे हैं। फ्रीक्वेंसी कितनी दे रखी है आपको, पचास हर्ट्ज दे रखी है और आपको पूछा गया है इसके आरपीएम या एन, एन को किसे डिनोट करते हैं हम, आरपीएम या घूर्णन गति को हम डिनोट करते हैं एन से। अब एन बराबर क्या हो जाएगा, 120 मल्टीप्लाई एफ अपॉन सिक्स हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, अब आपने देखा फ्रीक्वेंसी का मान हमें दे रखा है पचास हर्ट्ज, मल्टीप्लाई करेंगे 120 से और अपॉन में छः का भाग देंगे तो छह दूनी बारह कितना आ गया अपना ऊपर बीस आ गया और पाँच दूनी दस मल्टीप्लाई करेंगे तो अपना आंसर क्या आ जाएगा एक हज़ार आरपीएम, इसका ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, और आप इस क्वेश्चन का जो ये फॉर्मूला पूछा जाता है फ्रेंड्स, ए बराबर क्या है तो पी इंटू एन अपॉन एक सौ बीस होता है। यह आप फॉर्मूला याद रखें, आप इससे पोलो की संख्या भी फाइंड आउट कर सकते हो, फ्रीक्वेंसी भी आप निकाल सकते हो और घूर्णन गति अगर आपको पूछी जाती है तो आप घूर्णन गति को भी आसानी से निकाल सकते हो। ओके फ्रेंड्स, तो अगला क्वेश्चन देखिए, किसी स्क्रोल केज मोटर की गति को किसके द्वारा परिवर्तित किया जा सकता है। अब आपने देखा किसी scroll cage motor, scroll cage motor का मतलब क्या होता है, किसी थ्री फेज इंडक्शन मोटर या इसको गिलहरी पिंजरा प्रेरण मोटर के नाम से भी जाना जाता है। स्क्रोल केज मोटर का मतलब क्या होता है, स्क्रोल का मतलब क्या होता है, गिलहरी पिंजरा प्रेरण मोटर। ओके फ्रेंड्स, किसी स्क्रोल केज मोटर की गति को किसके द्वारा परिवर्तित किया जा सकता है, स्टेटर में पोलों की संख्या को परिवर्तित करते हुए इसको परिवर्तित किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर होगा। अब आपने देखा, अभी मैंने एक फॉर्मूला बताया कि ए बराबर क्या होता है, पी इंटू एन अपॉन एक सौ बीस होता है। अब आपने देखा कि हम जब क्या करते हैं उसकी घूर्णन गति को परिवर्तित कर रहे हैं तो एन बराबर क्या होगा, एन बराबर क्या होगा तो एक सौ बीस मल्टीप्लाई एफ अपॉन पी हो जाएगा। तो पोलो की संख्या घूर्णन गति क्या हो गई फ्रेंड्स, वैधनुपाती का संबंध दर्शा रहा है। तो जैसे जैसे हम पोलो की संख्या बढ़ाते जाते हैं तो घूर्णन गति घटती जाती है, और जैसे जैसे हम घूर्णन गति को अगर हमें बढ़ाना होता है तो पोलो की संख्या को हम क्या कर देते हैं, कम कर देते हैं। तो आपने देखा होगा दो पोल की मोटर सबसे ज्यादा घूर्णन गति पे चलती है, और आपने जैसे जैसे पोलो की संख्या बढ़ाई वहां पे घूर्णन गति का मान क्या हो जाता है, कम हो जाता है। ओके फ्रेंड्स, तो पी वैधनुपाती होता है वन अपॉन एन या एन वैधनुपाती होता है वन अपॉन पी। आप इस फॉर्मूले को याद रखें। अगला क्वेश्चन देखिए, किसी स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर में सौ सर सॉरी फ्रेंड्स, किसी स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर में रोटर करंट आवृत्ति, रोटर करंट आवृत्ति डैश पर निर्भर करती है। अब आपने देखा होगा कि जो रोटर फ्रीक्वेंसी हम जब निकालते हैं तो प्रतिशत स्लिप मल्टीप्लाई करते हैं एफ। रोटर फ्रीक्वेंसी बराबर क्या होता है, प्रतिशत स्लिप मल्टीप्लाई एफ करते हैं। इनपुट की गई फ्रीक्वेंसी कितनी है, पचास हर्ट्ज है। ओके, प्रतिशत स्लिप का मान हमें दो से तीन प्रतिशत हमें लेना होता है और इसके अंदर स्लिप की मात्रा हमें निकालनी होती है। रोटर फ्रीक्वेंसी हम इसको निकाल सकते हैं। तो ये किस पे डिपेंड किया, रोटर फ्रीक्वेंसी किस पे निर्भर करे, स्लिप की मात्रा पर निर्भर करे। मैं स्लिप का मान कितना हमें दे रखा है, मैं वन पॉइंट टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, फोर हो सकता है, आप यहाँ से लेकर के टू पॉइंट फाइव तक आप इसको देख सकते हो। स्लिप की मात्रा कितनी होगी, स्लिप की मात्रा पर निर्भर करता है। रोटर करंट की आवृत्ति किस पर निर्भर करेगी फ्रेंड्स, स्लिप की मात्रा पर निर्भर करती है। आपको क्वेश्चन याद रखना है। और रोटर फ्रीक्वेंसी बराबर क्या होता है, प्रतिशत स्लिप मल्टीप्लाई एफ, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, एक विभक्त वलय प्रेरणा मोटर में कितने विभक्त वलय होते हैं? इसका आंसर क्या रहेगा, तीन होते हैं फ्रेंड्स। आंसर बी इसका ऑप्शन होगा। एक विभक्त वलय प्रेरणा मोटर में कितने विभक्त वलय होते हैं, तीन विभक्त वलय होते हैं। अब आपने देखा थ्री फेज इंडक्शन मोटर में आर वाई भी होता है, तो ये विभक्त वलय क्यों जो फेज को दर्शा रहे हैं वो आर वाई बी से हम डिनोट करते हैं। तो कितने फेज हो गए अपने, R Y B, red yellow blue इसका आंसर होगा। अब क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट, एक एसी सर्वो मोटर, एक एसी सर्वो मोटर मूल रूप से क्या है? एक एसी सर्वो मोटर मूल रूप से क्या होती है फ्रेंड्स, दो फेजों फेज प्रणाली, दो फेज प्रेरणा मोटर होती है। कहने का मतलब एक एसी सर्वो मोटर होगी, सर्वो मोटर किस पे वर्क करेगी, एसी सप्लाई पे करेगी, और एसी सप्लाई पे करेगी लेकिन कितने टर्मिनल में कितने फेज होंगे उसमें, दो फेज होंगे। तो दो फेजों पे वर्क करने वाली मोटर कौन सी होती है, एसी सर्वो मोटर होती है। और आपने थ्री फेज इंडक्शन मोटर में देखा, आपने थ्री फेज नाम दिया है, गिलहरी पिंजरा प्रेरणा मोटर है, स्क्विरल केज मोटर है, किस कितने फेजों पे वर्क करती है, तीन फेजों पे। तो आप क्वेश्चन को याद रखें, AC servo motor, AC servo motor के मोटर मूल रूप से क्या है, दो फेज प्रेरणा मोटर वाली होती है, दो फेजों पे वर्क करने वाली मोटर होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, चुंबकीय स्टार्टर ध्रुवों की संख्या किससे संदर्भित करती है? तो चुंबकीय स्टार्टर ध्रुवों की संख्या किससे संदर्भित करती है, नियंत्रण संपर्कों की संख्या को, नियंत्रण संपर्कों की संख्या को, को दर्शाती है। ओके फ्रेंड्स, अब चुंबकीय स्टार्टर ध्रुवों की संख्या किससे संदर्भित करती है, नियंत्रण संपर्कों की संख्या को। अब आपने देखा होगा, मैं एक थ्री पॉइंट स्टार्टर एक फोर पॉइंट स्टार्टर होता है, आप एक एग्जांपल के थ्रू आप उसको ले सकते हैं। अब थ्री पॉइंट स्टार्टर में हम देखते हैं, जब हम उसका क्या मतलब हम रोटर जब उसके स्टार्टर को जब हम उसको हैंडल को घुमाते हैं, जैसे जैसे हम बढ़ाते जाते हैं उसका रेजिस्टेंस का मान क्या हो जाता है, कम होता जाता है। और जब वो शून्य पे होता है तब उसका रेजिस्टेंस का मान क्या होता है, अधिकतम होता है। ओके फ्रेंड्स, तो आपने देखा नियंत्रण संपर्कों की संख्या, जैसे जैसे हम रेजिस्टेंस का मान कम करते जाते हैं उसमें तो जो मोटर होती है वो डीसी मोटर, वो उसकी घूर्णन गति क्या मान क्या होता है, बढ़ता जाता है। ओके फ्रेंड्स, तो आपने देखा चुंबकीय स्टार्टर ध्रुवों की संख्या किससे संदर्भित करता है, नियंत्रण संपर्कों की संख्या को संदर्भित करता है। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से किस अनुप्रयोग के लिए डीसी आवश्यक है? निम्नलिखित में से किस अनुप्रयोग के लिए डीसी सप्लाई की आवश्यकता होती है? विद्युत कर्षण मोटर। अब विद्युत कर्षण मोटर आपने देखा होगा डीसी सीरीज मोटर को कहते हैं। अब डीसी सीरीज मोटर क्या होती है, अपने ट्रैक्शन कार्य के लिए वर्क करती है। ट्रैक्शन कार्य के लिए वर्क करती है तो हम इसको सबसे ज्यादा यूज कहाँ पे करते हैं, रेलवे में। आपने देखा होगा रेल का जो इंजन होता है उसमें डीसी सीरीज मोटर लगी होती है, वो विद्युत कर्षण मोटर या विद्युत ट्रैक्शन मोटर के नाम से जानी जाती है। ओके फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखिए, मैट्रिक सिस्टम में सुपर एनामाइड तांबे के तार का आकार किसमें दिया जाता है? अब सुपर एनामाइड तांबा का जो तार होता है उसका जो व्यास में उसको हम मापते हैं फ्रेंड्स। अब आपने व्यास में मापा, लेकिन किस उपकरण की सहायता से मापा? S W G wire gauge, standard wire gauge की सहायता से आपने उसको मापा। तांबे के तार का आकार किसमें व्यक्त कर सकते हैं हम? व्यास एम एम में व्यक्त करते हैं। ओके, और आपने देखा S W standard wire gauge, S W G की फुल फॉर्म आप याद रखिएगा फ्रेंड्स, आपके लिए ये क्वेश्चंस बनता है और आपके हर exam में पूछा जाता है और इसकी रेंज भी पूछी जाती है। जीरो से छत्तीस इसकी रेंज होती है, जीरो से छत्तीस तक इसको उपयोग में हम लेते हैं। इलेक्ट्रीशियन के लिए जीरो से छत्तीस S W G wire gauge का प्रयोग किया जाता है। अब अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, यदि ध्रुव की संख्या चार है, यदि ध्रुव की संख्या कितनी है फ्रेंड्स, चार है, और स्लॉट्स की संख्या कितनी है, चौबीस है, तो ध्रुव पिच क्या होगा? ध्रुव पिच का फॉर्मूला क्या बनता है? ध्रुव पिच बराबर क्या होता है, स्लॉट्स की संख्या अपॉन ध्रुव की संख्या। अब आपने देखा ध्रुव पिच आपको पूछा गया है, स्लॉट्स की संख्या आपको ऊपर लेनी है और ध्रुव की संख्या का भाग देना है। जो चौबीस के अंदर जब आप चार का भाग दोगे तो आपको ध्रुव, ध्रुव पिच ज्ञात हो जाएगा। ध्रुव पिच बराबर क्या हो जाएगा, छह स्लॉट आ जाएंगे। मैं चार चिंग चौबीस इसका आंसर होगा। मैं चार का भाग दिया मैंने चौबीस में, जब चार छिंग चौबीस बोलेंगे, मैं ध्रुव पिच बराबर क्या होता है, पोल पिच, ध्रुव का मतलब क्या होता है, पोल होता है। पोल पिच बराबर क्या होता है, स्लॉट्स की संख्या अपॉन ध्रुव की संख्या। ओके फ्रेंड्स, क्वेश्चन समझ में आया? तो क्लास को लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों को शेयर भी करें। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, यदि एक संधारित्र प्रकार की पंखे की मोटर में कुंडल की कुल संख्या सोलह है, कुंडल जो अपने जो वाइंडिंग्स जो दे रखी है उसमें कुंडलियों की संख्या कितनी दे रखी है उसमें सोलह है, तो प्रत्येक समूह में कुंडल की संख्या क्या होगी? तो फ्रेंड्स आपको ये याद रखना है, कुंडल की कुल संख्या अगर सोलह दे रखी हो तो वो प्रत्येक समूह में पूछ रहा है तो इसकी आधी हो जाएगी, कुल की कितनी हो जाएगी, आधी हो जाएगी। तो इसका आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर है, आठ कॉइल हो जाएगा आंसर। क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स अगला, नीचे दिखाया गया चित्र निम्नलिखित में से कौन सा वक्र इंगित करता है? निम्नलिखित में से किस वक्र को इंगित किया जाता है? पेंचदार कुंडल वक्र को इंगित करते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सी क्या रहेगा फ्रेंड्स, इसका आंसर रहेगा। आपने क्वेश्चन देखा, क्वेश्चन अच्छा है और इसका आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर रहेगा, पेंचदार वक्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, एक ही कम्यूटेटर सेगमेंट से जुड़े दो कुंडल सिरों के बीच की दूरी क्या होती है? अब आपने देखा है एक ही कम्यूटेटर सेगमेंट से जुड़े दो कुंडल सिरों के बीच की दूरी क्या होगी फ्रेंड्स? फ्रंट पिच होती है। तो आंसर क्या रहेगा अपना? फ्रंट पिच इसका आंसर रहेगा। अब फ्रंट पिच इसका आंसर कैसे रहेगा फ्रेंड्स? आपने देखा होगा आर्मेचर होता है। अब आर्मेचर पे क्या लगा हुआ रहता है? एक कम्यूटेटर लगा हुआ था। अब कम्यूटेटर के अंदर क्या करते हैं हम, एक एक वायर उसमें फंसाते हैं। जो एक वायर हमने क्या नाम मतलब 180 डिग्री के फेज डिफरेंस पे हम उसको ले सकते हैं। क्या मतलब 180 डिग्री के ना मतलब एक वायर इस तरफ लगाए और एक वायर उसके सामने की तरफ लगा दिया। तो जो उनके बीच में जो स्लॉट्स रहेंगे, जो कुंडल सिरों के बीच की जो कुल दूरी क्या रहेगी, कम्यूटेटर सेगमेंट जितने भी कम्यूटेटर सेगमेंट्स रहेंगे वो किसमें आएंगे? फ्रंट पिच में आएंगे। तो इसका आंसर क्या रहेगा? फ्रंट पिच इसका आंसर रहेगा। यदि वक्र में यदि वक्र में कुंडल का समूह होता है और एक ही केंद्र होता है तो इस वक्र को क्या कहते हैं? इस वक्र को क्या कहते हैं? केंद्रित वक्र कहते हैं। क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स। यदि वक्र में कुंडल का समूह है, समूह होता है और एक ही केंद्र होता है, एक ही क्या होता है, अगर केंद्र बिंदु होता है तो इस वक्र को क्या कहते हैं हम? केंद्रित वक्र या कॉन्सेंट्रिक वक्र कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, तीन फेज वाइंडिंग में फेज के बीच बीच वक्र फेज विस्थापन क्या होता है, कितना होना चाहिए? 120 डिग्री होता है। आपको ये क्वेश्चन पता है फ्रेंड्स, और ये क्वेश्चन आपको याद में भी रखना होता है। जो थ्री फेज वाइंडिंग होती है, थ्री फेज वाइंडिंग में फेज डिफरेंस कितना लेते हैं फ्रेंड्स, हम 120 डिग्री के फेज डिफरेंस के अंतराल पर उनको स्थापित करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, एक स्टेटर की विद्युत डिग्री क्या होती है? एक स्टेटर होता है, स्टेटर के अंदर जब हम उसका विद्युत डिग्री निकालते हैं तो उसका आंसर क्या आता है फ्रेंड्स? 180 डिग्री मल्टीप्लाई ध्रुवों की संख्या, इसका ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर होगा। अब आपने देखा विद्युत डिग्री एक तरीके से और निकाल सकते हैं। यहाँ पे आपने देखा मैं 180 डिग्री मल्टीप्लाई ध्रुवों की संख्या ले ली है। अब आप यहाँ पे एक 360 मल्टीप्लाई पोल जोड़ों की संख्या भी आप ले सकते हो। मैं पोल जोड़ों की संख्या क्या करते हैं फ्रेंड्स, पोल जोड़ों की संख्या में दो दो पोल से एक जोड़ा बनता है, तो हम यहाँ पे क्या कर देंगे, उनको मल्टीप्लाई करेंगे 360 से। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, हाफ वेव संशोधक, हाफ वेव संशोधक को किसकी आवश्यकता होती है? हाफ वेव संशोधक में क्या होता है फ्रेंड्स, हाफ वेव संशोधक, संशोधक का मतलब क्या होता है, रेक्टिफायर होता है। हाफ वेव रेक्टिफायर को किसकी आवश्यकता होगी, एक डायोड की आवश्यकता होती है।
अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण एसी पावर को डीसी पावर में परिवर्तित करता है? अब आपने देखा एसी पावर को डीसी पावर में परिवर्तित कौन करता है? संशोधक या क्या करता है? रेक्टिफायर। संशोधक को क्या कहते हैं फ्रेंड्स? रेक्टिफायर कहते हैं। इसका संशोधक हिंदी नाम है, निम्न लैंग्वेज के अकॉर्डिंग इसका लिखा गया है, हिंदी बिल्कुल शुद्ध हिंदी में इसका क्या होता है फ्रेंड्स? संशोधक होता है। और इसका वैसे इंग्लिश नाम देखोगे तो आपको आंसर पता होना चाहिए, रेक्टिफायर को ही हम संशोधक कहते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो आपने देखा जो रेक्टिफायर होता है वो एसी पावर को क्या करता है? डीसी पावर में कन्वर्ट करता है। अगला क्वेश्चन देखिए, डीसी जनरेटर के कम्यूटेटर की सफाई के लिए निम्नलिखित में से कौन सा द्रव उपयोग किया जाता है? अब आपको ये क्वेश्चन याद रखना है फ्रेंड्स, मैं डीसी जनरेटर के जो कम्यूटेटर की जो हम सफाई करते हैं, सफाई करते वक्त कौन सा द्रव उपयोग करते हैं? कार्बन टेट्राक्लोराइड का उपयोग करते हैं। ओके फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखिए, वोल्टेज स्टेबलाइजर का मूल कार्य क्या प्रदान करना है? वोल्टेज स्टेबलाइजर का मूल कार्य क्या प्रदान करना होता है? ओके फ्रेंड्स, लोड को स्थिर वोल्टेज की आपूर्ति प्रदान करने के लिए उसका यूज करते हैं। अब आपने देखा होगा फ्रेंड्स, पहले क्या नाम मतलब आज से चार पाँच साल पहले आपने देखा होगा अपने घर में एक वोल्टेज स्टेबलाइजर के नाम मतलब हम टीवी को चलाने के लिए हम यूज करते थे। कहने मतलब जब टीवी को हमें वोल्टेज बढ़ानी या घटानी होती थी, पहले वोल्टेज का मान कम ज़्यादा होता रहता था। अब तो आपके घरों में 240 वोल्ट आने लगे, 220 से 240 वोल्ट आती है तो अपने को कोई किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होती। लेकिन पहले के टाइम पे क्या होता था, तो वोल्टेज का मान गिरता जाता था और कभी बढ़ता जाता था। तो उसके लिए हम क्या करते थे, वोल्टेज स्टेबलाइजर लाया करते थे और वो 180 वोल्ट से ऊपर कर सकते थे और क्या नाम 240 वोल्ट तक हम उसको यूज कर सकते थे। हमें जितनी वोल्टेज चाहिए होती है तो वो लोड को स्थिर वोल्टेज की आपूर्ति प्रदान करता था। कहने का मतलब जब अपने घरों में वोल्टेज जो सप्लाई आ रही है वो अगर वोल्टेज का मान अगर कम हो जाता था तो हमें जितनी वोल्टेज चाहिए होती है तो वो वोल्टेज स्टेबलाइजर क्या करता था, उसको बढ़ा करके हमें जितने कांस्टेंट वोल्टेज वो लोड को देता था। ओके फ्रेंड्स, तो आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी। हम जितने भी क्वेश्चन बचे हुए हैं इस पेपर के वो अगली क्लास में पूरे करेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो आपने अगर अभी तक AMR LIVE CLASS ITI channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें। ओके, और अपने दोस्तों को शेयर करें। Okay, thank you, thank you. मिलते हैं अगली।